हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है changelifehub चैनल। तो आज की इस वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है कि 30 जून तक ज़रूरी कामों को आप निपटा लें, जो आपके पास मौका है। तो चलिए हम इन ज़रूरी कामों को आपको बताएँगे। तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। यदि आप इस वीडियो पर जो कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जब भी मैं नया अपडेट लाऊंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कौन से ज़रूरी काम है जो आपको कर लेने चाहिए। आपको बता दूं मैं कोरोना वायरस और लॉकडाउन के चलते सरकार ने बचत खातों पर मिनिमम बैलेंस छूट, अटल पेंशन योजना के लिए auto debit, financial advance tax जैसे कई चीज़ों और की डेडलाइन 31 मार्च से बढ़ाकर 30 जून कर दी है कर दी है, जिससे आम लोगों को घर से बाहर निकलना पड़े। आइए जाने वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनकी डेडलाइन 30 जून तक खत्म हो रही है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला जो है कि बचत खाते पर मिनिमम छूट, यानी 30 जून तक जो है कि बचत खातों में न्यूनतम बैलेंस को सरकार ने खत्म कर दिया, यानी ग्राहक के बचत खाते में मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं है तो बैंक उसे तुरंत चार्ज करेगा। तो आपको मैं बता दूं, बैंक खाते में आपके न्यूनतम बैलेंस होने चाहिए जितने पहले थे तो उतने ही जो है कि मिनिमम बैलेंस होने। जो सरकार की तरफ से अपडेट आ रहा है कि यदि जिनके खाते में मिनिमम बैलेंस नहीं है तो उनसे चार्ज वसूला जाएगा। चलिए देखते हैं दूसरा अपडेट क्या है। तो दूसरा अपडेट रहा कि आधार पैन लिंकिंग, यानी कि पैन कार्ड को आधार से जोड़ने की आखिरी तिथि 31 मार्च से बढ़ाकर सरकार ने 30 जून तक कर दी थी। लेकिन अगर अभी भी 30 जून डेडलाइन के अंदर आधार के साथ पैन लिंक नहीं हुआ तो यह अमान्य हो जाएगा, यानी मान्य नहीं रहेगा और आप ऐसा कोई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे जहां पैन जरूरी होगा। तो आपके लिए अपडेट है कि जो पैन कार्ड है उसको आधार कार्ड से लिंक कर ले, जो है कि इसकी डेडलाइन 30 जून तक बढ़ा दी गई है। तो ये आपके लिए काफ़ी बड़ा अपडेट है। तो चलिए हम अगले अपडेट बताते हैं। निवेश पर छूट टैक्स। अगर 30 जून तक आप किसी ऐसी स्कीम या प्लान में निवेश करते हैं जिसमें इनकम टैक्स एक्ट के तहत छूट मिलती है तो उसे उस निवेश पर फाइनेंशियल ईयर 19-20 के लिए इनकम टैक्स रिटर्न में क्लेम कर सकते हैं। यानी कि L I C, P P F, N P S जैसी स्कीम में 30 जून तक निवेश करके टैक्स छूट का लाभ लिया जा सकता है। तो मैंने आपको बता दिया 30 जून तक जो है कि किसी भी स्कीम में आप जा करके जो है कि इनकम टैक्स छूट का लाभ उठा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अगला। उसके बाद मैं आपको बता दें फार्म 16, सरकार ने कंपनियों के लिए फार्म 16 जारी करने की मियाद बढ़ाकर 15 जून से 30 जून तक कर दी है। जो फार्म 16 डीटीएस सर्टिफिकेट होता है, कंपनी जो है कि सैलरी से स्रोत पर जो कटौती करती है इसे पूरा ब्यौरा होता है। यानी फार्म 16 जो है कि वो कंपनियों के लिए होता है, जो कि इस पे जो है कि जितने पैसे काटती है कर्मचारियों के उसका जो है पूरा ब्यौरा इस फार्म पे होता है। तो और बताते हैं फार्म फिफ्टी जी और फिफ्टी एच। यह फार्म जो है कि बैंकों में जमा कर कर यह सुरक्षित किया जाता है कि आपके बैंक अकाउंट में जमा होने पर हो रही ब्याज टैक्स के दायरे में नहीं आती है। सरकार ने जमा किए जा चुके फार्म पंद्रह जी और फार्म फिफ्टीन एच की वैधता को बढ़ाकर 30 जून 2020 किया है और 30 जून 2020 तक बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट निवेशकों के ब्याज आय पर जून आखिरी तक टैक्स नहीं काटेगी। तो मैंने आपको बता दिया कि वह 30 जून तक कोई टैक्स नहीं कटेगा, उसके बाद ही टैक्स करना शुरू हो जाएगा। तो चलिए अगला अपडेट है post office life insurance premium. क्या है post office life insurance premium? तो postal office life insurance premium जो है कि भुगतान पीरियड 30 जून 2020 तक बढ़ाया गया है, जो कि मार्च 2020, अप्रैल 2020 और मई 2020 से बकाया प्रीमियम के भुगतान की अवधि को 30 जून 2020 तक बढ़ाने में कोई जुर्माना या डिफॉल्ट फीस नहीं लगेगी। यानी पोस्ट ऑफिस में आप लाइफ इंश्योरेंस जो है कि खोल रखे हैं तो आपको उसमें पेमेंट करने में कोई भी पेनल्टी नहीं देना होगा। आपको 30 जून तक जो है कि आप बिना जुर्माने के जो है कि फीस भर सकते हैं। और वित्तीय वर्ष 2018-19 I R I T R तो करदाताओं के पास जून आखिरी तक वित्तीय वर्ष 2018-19 के लिए लेट आईटीआर दाखिल करने का मौका है। अगर पहले आईटीआर फाइल फाइल कर चुके हैं तो उसे करेक्शन करने की यानी कि रिवाइज आईटीआर भरने का भी मौका रहेगा, यानी 30 जून तक तो आईटीआर आप भर सकते हैं। चलिए अगला बताते हैं अटल पेंशन योजना। क्या है अटल पेंशन योजना? अटल पेंशन योजना के लिए ऑटो डेबिट फाइनेंशियल को 30 जून 2020 के लिए रोक दिया गया है। यानी जो लोग एपीआई में निवेश कर रहे हैं उनके सेविंग अकाउंट से अपने आप इन स्कीम के लिए योगदान का पैसा नहीं कटेगा। यानी जो है मैंने आपको बता दिया, यदि आप एपीआई यानी अटल पेंशन योजना अपने अकाउंट में खोल रखे हैं तो जो है कि उसमें से ऑटोमेटिक जो पैसे कटते हैं वो पैसे नहीं कटेंगे। तो ये आपके लिए बहुत बड़ा अपडेट है। तो चलिए देखते हैं अगला अपडेट, वित्तीय सहायता 19-20 के लिए एडवांस टैक्स। तो केंद्र सरकार ने वित्तीय वर्ष 2019-2020 के लिए एडवांस टैक्स के भुगतान की तिथि को बढ़ाकर 30 जून 2020 कर दिया है। इसलिए जो टैक्स पीरियड एडवांस टैक्स के ब्रैकेट में आते हैं वे 30 जून से पहले टैक्स जमा कर दें, जिससे टैक्स लाइबिलिटी पे कोई ब्याज न हो। तो ये है टैक्स के लिए नया खबर। अगला खबर है पीपीएफ अकाउंट से रिलेटेड। जिन लोगों का पीपीएफ अकाउंट 31 मार्च को मैच्योर हुआ है, जिसमें एक साल का एक्सटेंशन भी शामिल है, वे लोग अगर पीपीएफ अकाउंट को आगे एक्सटेंड करना चाहते हैं तो लॉकडाउन के कारण ऐसा मार्च 2020 तक नहीं कर पाए तो उन्हें 30 जून 2020 तक कर सकते हैं। तो जिनका पीपीएफ अकाउंट जो है कि मैच्योर यानी पूरा हो चुका है, वो अपना एक एक्सटेंड करना चाहते हैं, जो है कि एक दो साल और आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो वो जो है कि 30 जून तक कर सकते हैं। अगला अपडेट चलिए मैं बताता हूँ, पीपीएफ एसएसवाई का मिनिमम अमाउंट। जो लोग पीपीएफ और सुकन्या समृद्धि अकाउंट में लॉकडाउन के चलते वित्तीय 2019-20 के लिए प्रीमियम डिफॉल्ट नहीं कर पाए हैं, वे अब 30 जून 2020 तक ऐसा कर सकते हैं। इस किस्त को देरी से भरी कोई किस्त नहीं मानी जाएगी और न ही कोई पेनल्टी या रिवाइज फीस वसूली जाएगी। तो मैंने आपको बता दिया पीएफ या जो कि सुकन्या समृद्धि योजना में जो है कि आपने प्रीमियम नहीं भरा है तो आप उसको भर सकते हैं। तो चलिए अगला अपडेट बता दूं, सीनियर सिटीजन सेविंग अकाउंट में निवेश के लिए सरकार जो है कि फरवरी और अप्रैल में 2020 के रिटायर हुए कर्मचारियों के लिए senior citizen saving scheme account में निवेश करने की आखिरी तिथि 30 जून तक बढ़ा दी है। अगला अपडेट देखते हैं, किसी भी बैंक एटीएम में कितनी बार ही नगद निकासी, यानी कि 30 जून तक किसी भी बैंक के डेबिट एटीएम कार्ड से किसी भी बैंक में जो है कि नगद निकासी कर सकते हैं, कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। और मैं बता दूं, अभी दूसरे बैंकों के एटीएम से एक निश्चित संख्या में फ्री नगद निकासी की जा सकती है और दूसरे जो बैंक एटीएम है उनसे जो है कि नगद निकासी जो कि एक जो है कि लिमिट ब्यौरे में ही कर सकते हैं आप। तो जो ये अपडेट था ये आपके लिए काफ़ी अपडेट था, जो कि आज का न्यूज़ काफ़ी अपडेटेड है, जो कि सरकार की तरफ से काफ़ी सारे जो कि छूट आई हैं। तो आप इस छूट का जरूर लाभ उठाइएगा, जो कि आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। तो लॉकडाउन के चलते, कोरोना के चलते जो सरकार ने ये जो है कि शुरू की है, आपके लिए ये काफ़ी अपडेट है। तो चलिए ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जब भी मैं नया अपडेट लाऊंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए चल जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you my friend, thank you.